Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम एक डिस्कस करेंगे एक बड़ा कॉमन क्वेश्चंस जो पेशेंट ओपीडी में हमारे से पूछता है, how to find a good doctor for rhinoplasty surgery, यानी अच्छे डॉक्टर का मैं कैसे पता लगाऊं जिससे मेरी नोज सर्जरी करानी है। पर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गई बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोज़ की जानकारी आपको समय-समय पे मिलती रहे। सो, दोस्तों, how to find a good doctor for nose surgery बड़ा एक कॉमन ऐसा सवाल है जो हर आदमी जब अपना नोज सर्जरी कराने के पहले दस बार सोचता है, मैं किस डॉक्टर से अ, मेरा इलाज कराऊं। बहुत बार क्या है, मल्टीपल डॉक्टर्स का मल्टीपल ओपिनियन होता है, पेशेंट जो है उसमें बायस हो जाता है, कंफ्यूज हो जाता है। सो, दोस्तों, हम डिस्कस करेंगे कैसे इस चीज़ से जो है वो एक निजात मिले कि मेरे को अच्छा मेरा डॉक्टर कौन है जहां मैं मेरी नोज़ सर्जरी करा सकूं। दोस्तों, जब आप किसी डॉक्टर के पास जो है अपनी नोज़ की विकृति या नोज़ सर्जरी के सिलसिले में कंसल्ट करने जाते हो तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको देखनी होती हैं। फर्स्ट इम्पोर्टेंट थिंग, जहाँ पे आप डॉक्टर को दिखाने जा रहे हैं, बेसिकली आप अपने पेरेंट्स के साथ जाइए या कोई वाइफ है हस्बैंड के साथ जाइए, जो भी एक या दो जो रेस्पॉन्सिबल पर्सन हैं उनके साथ आप जाइए। एंड आप जब डॉक्टर से अपनी वार्तालाप करते हैं, अपनी जो प्रॉब्लम बताते हैं, आप अपनी चीफ कंप्लेंट, आपकी जो मेन प्रॉब्लम है रिगार्डिंग जैसे नोज़ के अंदर आपकी जो समस्या है, अपीयरेंस से है या ब्रीदिंग है, सारी प्रॉब्लम शेयर करने के बाद आप अपने डॉक्टर को ऑब्जर्व करो, जो उन्होंने जो आपको एक्सप्लेन करने का उनका तरीका है, क्या चीज़ उन्होंने एक्सप्लेन किया है, कैसा है। और अदर इम्पोर्टेंट थिंग, जो आप डॉक्टर्स जिसको आप दिखा रहे हैं और सारा कुछ जो है आपने जो है कंसल्ट करने के बाद में आप जो है अपने पेरेंट्स या रेस्पॉन्सिबल आदमी से एक डिसाइड कीजिए कि उनको जो डॉक्टर जो एक्सप्लेन किया वो कितना ऑथेंटिक लग रहा है, क्या सही है, क्या गलत है, जो आपका डॉक्टर है उसकी क्या एक्रीडेशंस हैं, कहाँ से उन्होंने जो है अपना जो है उसका एक्सपीरियंस जो है लिया हुआ है, कहाँ से अपनी मास्टरिंग की हुई है। इसके अलावा उसके जो है यूट्यूब चैनल्स हैं या जैसे जितने भी सोशल मीडिया पे प्रीवियस पेशेंट्स के टेस्टिमोनियल्स हैं वो आपको देखने चाहिए। और इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है कि अगर आप जहाँ पे भी जिस भी डॉक्टर से इलाज कराते हैं उस टाउन में किसी और डॉक्टर्स को अगर आप जानते हैं तो उनसे भी पूछना चाहिए कि ये हम कोई डॉक्टर है, हमारी जो ये प्रॉब्लम है इसके रिगार्डिंग हम, हम हमारा ट्रीटमेंट कराना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं गलत और सही से अपने को बचाव किया जा सकता है। दोस्तों, बहुत बार नोज़ में क्या है, बहुत तरह की विकृतियाँ होती हैं। बहुत बार जो हर डॉक्टर होता है उसका एक कंफर्ट जोन होता है कि ये विकृति है या ये सर्जरी है वो कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। अगर वो जो पेशेंट उसकी जो कंफर्ट जोन में अगर आ रहा है तो वो सर्जरी अच्छे से कर सकते हैं। लेकिन बहुत बार कई बार सेकेंडरी केसेज हैं, टर्सरी केसेज हैं, जो केसेज दो बार सर्जरी करा चुके हैं या इनकी जिनकी कॉम्प्लेक्स नोज डिफॉर्मिटी है, वो बहुत बार क्या है जो अगर डॉक्टर उस कंफर्ट जोन में नहीं है, उस सर्जरी के लिए उपयुक्त नहीं है और उसके बाद भी अगर उसको कई बार करते हैं तो उसमें मन चाहे रिजल्ट नहीं आते और उसमें सर्जरी में क्या है परफेक्शन और इम्प्रूवमेंट नहीं आता। सो, दोस्तों ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम डिसाइड कर सकते हैं कि मेरे को जो है वो किस डॉक्टर से मेरे को जो है ट्रीटमेंट कराना चाहिए और जहां मैं ट्रीटमेंट करा रहा हूँ आप उसके लिए एक दो तीन कम से कम दो या तीन कंसल्टेशन लेके अपने दिमाग में जितने भी सारी चीज़ें हैं वो अपने को क्लियर करके और अपने डॉक्टर का उचित चुनाव करना चाहिए। सो आई होप दोस्तों this information is useful for you and you can share this information to your family, friend and colleagues just to create awareness about the rhinoplasty. Thank you.